hello friends, आज मैं आपको Ms word के एक ऐसे Option के बारे में बताऊंगा जिसका इस्तेमाल करके आप घंटों के काम को मिनटों में कर सकते हैं और अपने टाइम को काफ़ी ज़्यादा बचा सकते हैं। होम टैब में clipboard वाले ग्रुप में आपने कट, copy तथा पेस्ट का यूज तो किया ही होगा। इसी ग्रुप में नीचे ब्रश का एक आइकॉन होता है जिसे हम format printer कहते हैं। इस Option का यूज करके आप किसी इमेज या टेक्स्ट पर अप्लाई किए गए formating को copy कर सकते हैं और आप उसे किसी नए टेक्स्ट या इमेज में अप्लाई भी कर सकते हैं। तो मैं आपको इस Option का यूज करके दिखा देता हूं। सबसे पहले हम किसी टेक्स्ट में कुछ formating कर लेंगे। मैंने टेक्स्ट सिलेक्ट कर लिया है। अब मैं इस टेक्स्ट को थोड़ा बोल्ड कर देता हूं और इटैलिक करने के साथ साथ मैं इसमें अंडरलाइन भी लगा देता हूं और इसका फॉन्ट कलर भी चेंज कर देता हूं। ठीक इसी प्रकार मैं इस इमेज को सिलेक्ट कर लेता हूं और फॉर्मेट वाले Option पर क्लिक करके यहाँ से इसका कलर थोड़ा चेंज कर देता हूँ। अब हमने एक पैराग्राफ में formating कंप्लीट कर लिया है। अगर यही सेम formating हमें नीचे वाले पैराग्राफ में भी करना हो तो फिर से सभी ऑप्शंस अप्लाई करने के लिए हमारा काफ़ी टाइम वेस्ट हो जाएगा। इसके लिए हम format printer का यूज कर सकते हैं। आपको जिस टेक्स्ट के formating को copy करना है आप उसे सिलेक्ट कर लेंगे और format printer वाले Option पर क्लिक कर देंगे। अब आपको उस टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लेना है जिस पर आप यही सेम formating अप्लाई करना चाहते हैं। आपको उस टेक्स्ट को सिलेक्ट करके छोड़ देना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं यही सेम formating अप्लाई हो गया है जिसे हमने ऊपर वाले टेक्स्ट में अप्लाई किया था। ठीक इसी प्रकार इमेज के formating को copy करने के लिए आप इमेज को सिलेक्ट कर लेंगे और format printer वाले Option पर क्लिक करके इस इमेज पर एक बार क्लिक कर देंगे तो इस इमेज का भी formating चेंज हो जाएगा या फिर वही formating अप्लाई हो जाएगा। यह जरूरी नहीं है कि हमारा सेम पैराग्राफ हो तभी formating अप्लाई होगा। आप अलग-अलग पैराग्राफ में अलग-अलग formating अप्लाई कर सकते हैं और अलग-अलग इमेज में भी आप किसी दूसरे इमेज का formating अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दें ऐसी और नई वीडियो के लिए, क्योंकि मैं अपने यूट्यूब चैनल पर ऐसी ही एजुकेशनल वीडियो लाता रहता हूं।